नॉर्मल डिलीवरी का महत वह इतना है कि बच्चे की इम्मुनिटी अच्छी रहती है, मा जल्दी रिकवर हो जाती है, बच्चा ज्यादा बेमार नहीं पड़ता और ऐसी बहुत सारे चीज़ है लेकिन सीजेरियन डिलीवरी की बढ़ती रेट्स को देखकर नॉर्मल डिलीवरी के लिए हर कोई सोचने लगा है कि क्या करें, तो आपके क्या करें का जवाब आज के वीडियो में है कि डिलीवरी का समय आ गया है, आपने डॉक्टर से जाच करा ली है, डॉक्टर ने कहा है कि यह लेबर को इंड्यूस करेंगे, कुछ लेबर को इंड्यूस करने के लिए कुछ इंजेक्शन दिये जाते हैं, ऑक्सिटोसिन बगर दिया जाता है, वो हम नाच्रली भी ले सकत हैं, तो आप उनको avoid करके naturally try कर सकते हैं, लेकिन बिना डॉक्टर के guidance में यह काम करना आपकी और आपकी 9 महीने की तपस्या है, उसके लिए बिल्कुल ठीक नहीं है, बच्चे के लिए बिल्कुल ठीक नहीं है, इसलिए, डॉक्टर से बात करें, चीजों को समझ के रख लें अगर आपको labor pain आ रहा है, लेकिन long, लंबा duration आ रहा हो रहा है labor का, जल्दी से आप delivery के stage में नहीं जा पा रहे हैं, तो paddle चलें, walk करें, कुछ exercise कर सकते हैं आप, जो आपके doctor suggest करेंगे, लेकिन walk करना, एक तो आपका pain जो feel हो रहा है आपको उसको कम कर देगा, दूसरा labor को भी news करेंगा, तो टहलें, थोड़ा physically active रहें, घर का काम कीजिए, जाड़ों पोचा लगाईए, जितना कर पा रही हैं, उतना करने की कोशिश कीजिए, you have to be bold and brave this time, second trick, nipple stimulation, nipple stimulation से क्या होता है, nipple का cervix से बच्चेदानी के मुझ खुलने से क्या relation है, nipple का जब stimulation होता है, जब nipple so nipple stimulation भी किया जा सकता है, इससे uterus में contractions बढ़ते हैं, जो आपको delivery तक लेके जाते हैं, कई बार आपके doctor या dietation बताते हैं कि आप papaya या pineapple खा लिजे, क्योंकि ये cervix को smooth करने में help करता है, या फिर कई बार आपको juice में या गुनगुने दूध में, तो चम्मच castor oil पिलाया वो ही दिया जाता है, जिससे कि आपको diarrhea हो, आतों का movements हो और उससे जल्दी से आपकी delivery हो जाए, लेकिन doctor से पूछे बिना ये काम ना करें, हो सकता है कि किसी महिला के साथ normal delivery की condition ना हो, और ऐसे काम कर लेने से condition और complicated हो जाए, या फिर water break हो गया है, तब ऐसे काम आप ना करें मसालेदार खाना, जैसे कि घर में कुछ भी चटपटा मसालेदार सबजी बनती है, या कोई snacks बनता है, spicy उसे आप खाए, मिर्च, ये जो मिर्च है, ये कुछ magic कर सकती है, क्योंकि मिर्च में पाया जाता है, कैपसीसियम, और ये कम से कम दर्द से आपको रहत देलाता है, इ जब आप लेबर की तरफ बढ़ रहे होते हैं, लंक्स बहुत सेंसिटिव हो जाते हैं, तो लेट कर बड़े आराम से और ऐसी कैसे भी न पीए, बहुत आराम दैक बैट कर और सही तरीके से कुछ चीज को पीए, क्योंकि बहुत सारे लोगों के साथ क्याजवल्टी होती है कि लेटे हैं और बैट पर दीरे-दीरे कुछ भी चीज़ी दे दी और इससे उनके साथ बहुत ही जटिल समस्या हो गई, आप स्रीडियां चड़ उतर सकते हैं, आराम से सपोर्ट के साथ में कोई आपका हाथ पकड़ के आपके साथ चले, ऐसे, इवनिंग प्रेमराज ओयल की कैपसूल आती हैं, तो उसको आप खा भी सकते हैं, इसके अलावा अपने डॉक्टर की सलहा से, आप उसको अपने शरीर के अंदर भी रख सकते हैं, अंदर रखने से, निचिलेंगों में रखने से, उसका शेल जो है, वो मेल्ट हो जाता है, और इपनिंग प्रेमराज ओ सुरक्षित हो, शुब कामनाव के साथ, बाबाई